Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। और यहाँ पर है सुबह का समय। सुबह मैं उठकर सीधे 3 ग्लास पानी पीती हूँ नॉर्मल, और सिप सिप करके पी लेती हूँ उसको। और ये देखिए हमारे यहाँ फूल लगे हैं तो मैं ये तोड़ने आई हूँ भगवान जी के चढ़ाने के लिए। नॉर्मल पानी पीने के बाद मैं अपना dailyroutine करती हूँ। उसके बाद फिर मैं अपना पौधों वौधों को पानी दे देती हूँ, पूजा पाठ करती हूँ। और अगर मुझे टाइम लगा तो मैं सुबह एक्सरसाइज कर लेती हूँ, वरना मैं जब किचन वगैरह का काम होता है उसके बाद अपना काम करती हूँ। तो ये देखिए मैं अपना वर्कआउट कर रही हूँ। और जो ये मैं सारे वर्कआउट करती हूँ दोस्तों, ये सारे ना बेली फैट के लिए ही हैं मोस्टली। तो अगर आपको पूरी डिटेल में वीडियो देखना हुआ करे तो आप मेरे चैनल में देख लिया करिए जाके, उसमें फुल डिटेल में वीडियो पड़ी होती हैं। और मैं अपना वर्कआउट वगैरह करके उसके बाद फिर अपना weight loss drink लेती हूँ। तो वर्कआउट तो हमें ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए और 32 बार के साथ साथ वर्कआउट और वॉक दोनों करनी चाहिए, तभी आपको अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। क्योंकि अगर आप वर्कआउट नहीं करेंगे तो आपकी बॉडी एक्टिव नहीं होगी और जो आपका वेट स्टक हो गया है वो पिघलेगा नहीं, जो चर्बी जमी हुई है वो पिघलेगी नहीं आपकी। तो आपको वर्कआउट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिना कुछ करे यूं ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो दोस्तों जब आप कोशिश करेंगे तो आपका वेट लॉस ज़रूर होगा। और सोचे कि कुछ भी बिना किए हमारा वेट लॉस हो जाए तो बिल्कुल भी नहीं। हमें कुछ पाने के लिए ना कुछ तो खोना पड़ता है दोस्तों। इसलिए हमें अगर कुछ पाना है तो कुछ खोना पड़ेगा। उठिए सुबह जल्दी और अपने को टाइम दीजिए, अपने जल्दी जल्दी घर के काम निपटाइए, उसके साथ साथ आप अपना वर्कआउट कर लीजिए, वॉक कर लीजिए। इधर मेरा वर्कआउट वगैरह हो गया है। फिर मैंने अपने लिए weight loss drink बना रही हूँ। पानी गर्म कर लिया है और इसमें शहद और नींबू वाली आज मैं weight loss drink लूँगी। मैं चेंज कर कर के लेती हूँ, कभी अजवाइन की ले लिया, कभी जीरा की ले लिया, कभी मैं मेथी सीड्स ले लेती हूँ, या कभी मैंने ले लिया धनिया पानी। तो धनिया पानी तो थायराइड वालों लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन मैं धनिया पानी कम लेती हूँ क्योंकि मुझे थायराइड है नहीं है। और इसे मैं सिप सिप करके पीऊँगी। दोस्तों हमें बिल्कुल चाय के जैसे अपनी weight loss drink लेनी है और उसे सिप सिप करके पीनी है, ठंडा करके बिल्कुल भी नहीं पीना।
Hello, good morning my YouTube family.
एक जगह बैठ जाइए आराम से।
कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। इस बार वाला formula अपने जीवन में अपना रहे होंगे और जल्दी जल्दी से अपना वेट लॉस कर रहे होंगे। तो लग जाइए, जिन्होंने शुरुआत नहीं करी है शुरू हो जाइए वेट लॉस करने की, weight lossjourney में, और स्टार्ट करिए अपनी weight lossjourney.
और आज मैंने नाश्ता में आर्या के पापा के लिए बनाया था ये मटर फ्राई करके, क्योंकि मटर का सीज़न आ रहा है दोस्तों और इस टाइम ना मटर खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये प्लेन करके बिल्कुल मैं बनाती हूँ, जीरा हींग मिर्च से छौंक के। और इधर दोस्तों मेरी चाय बन रही है और जल्दी जल्दी से मैं अपना काम फिनिश करूँगी क्योंकि मुझे अपने लिए भी तो टाइम निकालना है। और ये मेरी आर्या के लिए आलू की सब्ज़ी बन रही है प्लेन वाली, और जो कि उसे यही पसंद है। और आज वो लेके जाएगी आलू की सब्ज़ी और पूड़ी, तो मैं उसके लिए जल्दी से फटाफट पूड़ी निकाल देती हूँ। और हालांकि वो खाती नहीं है लेकिन मैं निकालती हूँ क्योंकि बच्चों को कुछ ना कुछ देते रहना चाहिए, चेंज कर करके। किसी दिन पूड़ी देती हूँ, पराठा देती हूँ। और वो पास्ता सैंडविच वगैरह खाती नहीं है, माइक्रोनी वगैरह। मैगी ज़्यादा से ज़्यादा खाती है तो मैगी वहाँ पर ख़राब हो जाती है, अच्छी नहीं लगती है, ठंडी हो जाती है। और ये मैं आर्या का लंच पैक कर दूँगी। इसमें मैंने आज वही सेम पूड़ी सब्जी रखा है, पापड़ रख दूंगी और बिस्किट रख दूंगी। तो आज का तो मुझे लग रहा है 1-2 दिन पहले का ही मैंने रिपीट कर दिया है, क्योंकि जो बच्चे को अच्छा लगे वही हमें देना चाहिए, क्योंकि अगर वो वापस करके ले आएँ तो फिर फ़ायदा क्या देने का। हालांकि वो वापस करके लाएगी मुझे पता है, लेकिन चलिए बढ़ते हैं आगे वीडियो में।
कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे और 32 बार वाला formula एंजॉय कर रहे होंगे। तो आप लोग बताइए, आप लोगों की weight lossjourney कैसी चल रही है, कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? स्टार्ट कर दीजिए, देरी किस बात की कर रहे हैं भैया? जल्दी जल्दी से वेट लॉस अपना करिए और अपने को फिट बनाइए, स्लिम बनाइए। तो कुछ लोगों का मेरे पास कमेंट आता है कि मुझसे 32 बार नहीं हो रहा है। कैसे नहीं हो रहा है डियर? आप प्रैक्टिस अपनी जारी रखिए, एकांत में बैठ के खाइए, किसी के साथ मत बैठ के खाइए। मैं बार बार अपनी वीडियोस में बताती हूँ कि किसी के साथ बैठ के खाएंगी तो 32 बार कभी नहीं होगा। अगर आप शांति में एक जगह बैठ के अकेले बैठ के खाएंगी तो 32 बार क्या 40 बार भी आपसे होगा। तो प्रैक्टिस बनाइए, होगा, सबसे हो रहा है और आपका भी होगा। आप ना मोटिवेशनल वीडियो देखा करिए जिससे आप motivate हो कि सबका वेट लॉस हो रहा है, मुझे भी अपना वेट लॉस करना ही करना है, किसी भी कीमत में करना है। ना motivate ही होके मैंने अपना वेट लॉस किया था, क्योंकि लोगों ने मेरा जीना हराम कर रखा था कह कह के कि बहुत मोटी है, बहुत मोटी है, कैसी लगती है, कैसी लगने लगी है, ऊपर से नीचे बराबर है, कितनी मोटी हो गई। और लोगों के बैड कमेंट्स जब मुझे लगे और मुझे इफ़ेक्ट किए, तब मैंने ना अपना weight lossjourney start किया कि नहीं, मुझे करके दिखाना है, मुझे इन लोगों को पतला होके दिखाना है, इनको मुंह तोड़ जवाब देना है। तो आप भी ना दोस्तों ऐसे ही सोचा करिए कि जो लोग मुझे बैड कमेंट कर रहे हैं कि कितनी मोटी है, क्या है, तो उसे आपको उसका मुंह तोड़ जवाब देना है कि हाँ नहीं, मुझे अब पतला होके दिखाना है कैसे भी करके। तो मैं तो कुछ ना कुछ आप लोगों को यूज़फुल टिप्स देती ही रहती हूँ कि कैसे क्या करना है, कैसे क्या नहीं करना है। और 32 बार के साथ साथ मैं ये भी बोलती हूँ कि आपको एक्सरसाइज भी करनी बहुत ज़रूरी है, वॉक भी करनी बहुत ज़रूरी है। तो बिना वर्कआउट और बिना एक्सरसाइज के आपका वेट लॉस नहीं होगा। तो अपने लिए टाइम निकालें, 15-20 मिनट का भी निकाल लेंगे ना तो बहुत है आपको। जब बॉडी हमारी वर्कआउट करने से क्या होता है कि हमारी बॉडी एक्टिव रहती है और जो भी हमारा फैट स्टक हो चुका है ना वो होता है। जब हम अपने हाथ ऐसे करते करते हैं तो जो ये फैट जमा है ना ये सारा हमारा हटता है यहाँ से। तो वर्कआउट का यही एक सबसे अच्छा बेनिफिट है। तो मैं तो बोलती हूँ वॉक करना भी स्टार्ट करिए। अगर आपने वॉक नहीं किया है, ज़रूरी नहीं है आप सुबह वॉक करें, आप शाम को भी वॉक कर सकते हैं। कुछ ऐसा नहीं है कि सुबह करें कि शाम को करें। अगर आपके पास टाइम है तो आप दोनों बार कर लें। आप एक टारगेट सेट कर लें कि मुझे आज 1 किलोमीटर करना है, मुझे कल अब 2 किलोमीटर करना है। बढ़ाते बढ़ाते आप ना ऐसा बना लीजिए कि आपको एक दिन में 10,000 स्टेप चलना ही चलना है। 10,000 स्टेप का टारगेट बना लीजिए तो 1 घंटा तो आपको लगेगा ही लगेगा वॉक करने में। फिर आप देखिएगा आपको रिजल्ट कितना अच्छा मिलेगा। प्रॉपर डाइट लेंगी, अपनी डाइट में देखेंगी कि मुझे ये चीज़ खानी चाहिए, ये चीज़ नहीं खानी चाहिए। तो ना आपका जब आप खुद पर ध्यान देना स्टार्ट करेंगी, अभी तक आपने अपने बच्चों को, अपने परिवार को ध्यान दिया है, उस तरीके से आप अपने को ध्यान देंगी ना कि मुझे क्या खाना है, मुझे क्या नहीं खाना है, ये सब चीज़ें अगर आप ध्यान देंगी तो आपका वेट लॉस बहुत जल्दी होगा, उसे कोई नहीं रोक सकता है। आप ना अपनी फिज़िकल एक्टिविटीज़ भी करते रहा करिए कि एक जगह बैठे हैं बैठे हैं, एक जगह बैठने से भी बहुत ज़्यादा वेट पुट ऑन हो जाता है, मुझे ऐसा लगता है। जैसे खाना खाया तो आप थोड़ा सीढ़ियाँ चढ़ उतर लीजिए, या आप ऐसे ही अपने बालकनी में टहल लीजिए, थोड़ा उतर गए बाहर टहल लीजिए। 100 कदम तो खाना खाने के बाद आप चल ही लीजिए, जिससे हमारा खाना भी डाइजेस्ट हो जाएगा और जो हमारा थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी भी हो जाएगी। किचन में खाना बना रहे हैं, कुछ भी कर लीजिए, उछल कूद ऐसे किचन में ही कर लीजिए। बहुत सारे तरीके हैं जिससे आप अपना वेट लॉस कर सकते हैं, प्रॉपर वे में कर सकते हैं। और 32 बार वाला formula तो इतना जादुई formula है ना कि इससे तो सबका हो रहा है वेट लॉस, आपका भी ज़रूर ज़रूर होगा। और इसमें ना आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें आपको सिर्फ एक रोटी के 15 से 20 टुकड़े करने हैं, उसे आपको 32-32 बार चबा के खाना है। तो आपसे भी होगा 32 बार वाला formula ना। दिन में कम से कम एक फ्रूट ज़रूर लें, एक फ्रूट चाहे ब्रेकफास्ट में ले लें या इवनिंग टाइम ले लें।
मेक श्योर करिए कि दिन में एक फ्रूट हमें लेना ही लेना है और अपनी लंच की थाली में हमें दाल भी ऐड करनी है, ग्रीन सब्जी भी ऐड करनी है और प्रोटीन युक्त चीज़ें देखा करिए, ज़्यादा खाया करिए। और खाना खाने के बाद हमें तुरंत पानी नहीं पीना है, आधे से 1 घंटे बाद हमें पानी पीना है और डिनर हमें टाइम से लेना ही लेना है, 7 से 8 बजे के बीच में। ये सब चीज़ें करेंगे ना तो दोस्तों मैं गारंटी ले रही हूँ कि आपका weight loss होगा, उसे कोई भी रोक नहीं सकता है। तो अगर चैनल में नए आए हैं और मेरा वीडियो यूज़फुल लगा हो आपको तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें। चलिए बढ़ते हैं आगे वीडियो में, देखिए और मैंने आज क्या क्या किया और मेरी लंच की थाली कैसी है, तो बने रहिएगा वीडियो में।
ये मैंने बादाम सोक कराने के लिए रख दिए थे रात में, तो ये मैं बादाम ले लूँगी अपना वर्कआउट वगैरह करने के बाद। और आप लोग भी भिगो के रख दिया करिए, लेना अच्छा होता है, बादाम तो ज़रूरी है लेना। फिर ये मैंने ब्रेकफास्ट में लिया है पपाया, और वैसे मुझे पपाया कम पसंद है लेकिन जो मीठा होता है तो मैं थोड़ा सा काला नमक ऐड करके खा लेती हूँ। और लंच के लिए मैंने सैलेड कट कर लिया है ढेर सारा, क्योंकि सीजनल सब्जी बहुत आ रही है, तो आप सैलेड पर ज़्यादा ध्यान दिया करिए। ध्यान दिया करिए कि आपकी थाली में सैलेड भरपूर मात्रा में हो, दाल हो, ये सब जब आप पौष्टिक चीज़ें खाएंगे तो आपको वीकनेस भी नहीं लगेगी। और ज़्यादा सैलेड खाएंगे आप तो आपको रोटी भी कम खानी पड़ेगी, तो इस तरीके से हमारी रोटी भी कम हो जाएगी और हमारी भूख भी कम लगेगी। तो ये लिया है मैंने दाल और एक रोटी, सैलड और थोड़ी सी आलू सेम की सब्जी। तो ध्यान देना है, एक रोटी के 15 से 20 टुकड़े कर लेने हैं, उसे 32-32 बार चबा के एकांत में बैठ के खाना है। अगर आप 32 बार वाला formula कर लेंगे ना तो आपकी ज़िंदगी सुधर जाएगी, आपका weight loss हो जाएगा। तो अगर नए आए हैं चैनल में तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दिया करें, बताया करें आपको वीडियो कैसा लगा और कैसा नहीं लगा। तो आप ना हर चीज़ में पौष्टिक चीज़ें ढूंढ के खाया करिए कि क्या मेरे लिए सही है, एनालाइज किया करिए कि मैं ये खाऊंगी तो मेरे लिए ये क्या हार्मफुल रहेगा या ये मेरे लिए अच्छा रहेगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में।